आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। मैं I N Yadav sir आप लोगों के बीच में एक बार पुनः आया हूं। मैं आज एक ऐसे व्यक्तित्व को लेकर आया हूं जिसका नाम बाबर है, और आपसे मैं यह कहना चाहता हूं कि बाबर कहीं ना कहीं निश्चित रूप से समरकंद में, आप ये देखिए कि उसका जन्म फरगना में होता है और उज्बेकिस्तान में कहीं ना कहीं समरकंद को जीतना चाहता है। वो जीत भी लेता है समरकंद को, लेकिन कई बार उसको वहां पर हारना भी पड़ा। मैं ये कहना चाहता हूं कि वो हारता भी है, लेकिन हारने के बाद कहीं कि वो अपने हौसलों को कहीं ना कहीं नहीं टूटने देता है। वो कहता है कि मैं मैदान हार गया हूं, मैं युद्ध हार गया हूं, लेकिन मैं अपना हौसला नहीं हारा, मैं अपनी इच्छा शक्ति को नहीं हारा, मैं अपने दृढ़ संकल्प को नहीं हारा, और मैं वो अदम्य साहस और इच्छा शक्ति को कहीं ना कहीं नहीं हारा हो जो किसी के सामने सिजदा करने के लिए या किसी के सामने झुकने के लिए तैयार नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूं कि कहीं ना कहीं निश्चित रूप से वह बाबर जो समरकंद को जीतता है, फिर हाथ से निकल गया और अंततः कहीं ना कहीं निश्चित रूप से उसने अपने दृढ़ इच्छा शक्ति के बल पर हिंदुस्तान में आकर कहीं ना कहीं निश्चित रूप से आपको काबुल को जीतता हुआ आता है और पानीपत के मैदान में अंततः कहीं ना कहीं इब्राहिम लोदी को पराजित करके हिंदुस्तान में एक बहुत बड़ी सत्ता को स्थापित करता है, जिसे मुगल वंश के नाम से जाना जाता है। वह मुगल वंश जो सवा तीन सौ वर्षों तक हिंदुस्तान पर शासन करता है। मैं यह कहना चाहता हूं कि अगर आप कहीं कहीं पराजित हो जाते हैं, आप हार जाते हैं, तो आप अपने हौसलों को मत हारने दीजिए। जिस तरह से बाबर कहता है कि मैं कुल मिला के मैदान तो हार गया, लेकिन मैं अपने दृढ़ संकल्प को, मैं अपने हौसलों को नहीं हारा हूं, उसी प्रकार से व्यक्ति पराजित होता है, लेकिन कहीं ना कहीं निश्चित रूप से अपने हौसलों को नहीं हारना चाहिए। रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समुंदर भी आएगा, थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो इसीलिए मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूं, आप लोग अगर कहीं परिस्थितियां अगर विषम हो जाती हैं तो घबराने की जरूरत नहीं है। निश्चित रूप से अपनी इच्छा शक्ति और दृढ़ संकल्प के बल पर आप दुनिया में आगे बढ़ते रहिए, क्योंकि मेरा मानना है कि मुश्किलें दिल के इरादे आजमाती हैं, स्वप्न के पर्दे निगाहों से हटाती हैं, हौसला मत हार गिरकर ओ मुसाफिर, ठोकरे इंसान को चलना सिखाती हैं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। आप सभी लोगों को नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।